प्रिय दोस्तों नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे T Ko द या थ kab padhte hai। कई शब्दों में टी का उच्चारण द किया जाता है और कई शब्दों में टी का उच्चारण थ भी किया जाता है। आपको टी का उच्चारण करना है तो इन दोनों में से एक ही का प्रयोग करना होगा, या आपको द का प्रयोग करना होगा या थ का प्रयोग करना होगा, वो भी शब्दानुसार, शब्द के अनुसार आपको टी का उच्चारण द या थ करना होगा। अब हम T Ko द या थ kab padhte hai इसकी या इसके नियम को समझते हैं। देखिए, यदि टी एच के बाद यदि किसी शब्द में टी एच के बाद, देखिए यदि किसी शब्द में टी एच के बाद ई हो तो वहाँ पर T Ko द या कभी-कभी थ भी पढ़ा जाता है। उदाहरण के लिए आपके सामने है ये वाला शब्द, ये वाला, ये वाला शब्द। इस शब्द को देखिए, टी एच के बाद ई है तो यहाँ पर T Ko द पढ़ेंगे, तब इस शब्द का संपूर्ण उच्चारण होगा दे अर। ठीक उसी प्रकार यहाँ भी देखिए, इस वाले शब्द में टी एच के बाद ई है तो इसका उच्चारण होगा थ, इसका उच्चारण होगा थ। देखिए टी एच के बाद ई है तो टी का उच्चारण थ किया जा रहा है, तब इस शब्द का संपूर्ण उच्चारण होगा, होगा थर्मस, थर्मस। अब आप देख रहे होंगे कि एक ये वाला शब्द भी है। यहाँ देखिए टी एच के बाद कोई भी ई नहीं है, अर्थात टी एच के बाद ई नहीं है, तब इस वाले शब्द में कौन सा रूल लगेगा या कौन सा नियम लगेगा, इसको हम दूसरी वाली वीडियो में समझेंगे। इसी कारण मैंने यह शब्द अलग से लिखा था ताकि आपको पता चले कि T Ko द या थ पढ़ने के दो नियम हैं। अब T Ko द या थ पढ़ने का पहला नियम समझते हैं और इसकी परिभाषा को देखते हैं। पहला नियम तो हमने समझ लिया, अब इसकी परिभाषा पर चलते हैं। देखिए, T Ko द या थ kab padhte hai? यदि किसी शब्द में टी एच के बाद, यदि किसी शब्द में टी एच के बाद ई हो तो T Ko द या थ पढ़ते हैं। T Ko द या थ पढ़ते हैं। उदाहरण के लिए देयर और थर्मस, दोनों को आपको अच्छी तरह समझा लिया है। और ये वाला जो शब्द है इसके नियम आपको दूसरी वीडियो में समझाया जाएगा। इसकी देखिए, इसकी या दूसरे नियम की परिभाषा यहाँ पर लिखी है। दूसरे नियम की परिभाषा यहाँ पर लिखी है, इसको हम दूसरी वीडियो में समझेंगे। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day.